चतरबुजले के गौर इहार जन्पत पंचयात अंतरकत आने वाली ग्राम पंचयात हाजीपुर के कुमरिन पुरवा के ग्रामीडों ने मंगलवार को जनसुनवाई में आवेदन देकर पंचयात के सेल्समेन पर तीन माहे से राशन न देने के गंभीरा रोप लगाए हैं। सेल्समेन अरविंद रियादों को पदस्त किया गया था। अरविंद रियादों ने पदस्त होने के बाद दो माहे का राशन दिया लेकिन उसके बाद से ग्रामीडों को राशन नहीं दिया जा रहा है। ग्रामीड सर्वाई तहसिलदार और गौरीहार SDM से इस संबंद में शिकायद भी कर चुके हैं कलेक्टर को अबिदन देकर ग्रामीडों ने कारवाही की मांग की है परवरी माह में आया हूँ अब उसका नाम है अर्विंद यादो और फिनंदू यादो वह इमल्याही का रहने वाला है वो जो तो लगातार गला दो मैने का बांटा जबकि फरवरी और मार्च ऑम मार्च के बांटने के बाद आप आप राहल मौई उसने नहीं बांटा माई मे उसने फिंगल लगवाए के वाई सी के बहाने से कि मैं के वाई सी कराना चाहता हूँ आपकी पहले फिंगल लगा तो इसके बाद गला दिया जाएगा फिर भी आज तक उसने गला नहीं दिया जब उसके लगे जाते रहे कि भाई साब गला दीजिये तो कहता रहा कि मेरे पास ख़त द्यान नहीं है, एक महिने रुको मैं एक हटा दूँगा दो महिने का तीन महिने का जब आ जाएगा तुम्हारे पास, इसके बाद वो भी निकालके कर दिया गया, अब सिकायद हमने किया तैसिल सरवई में, नयाब तैसिलदार साथ के यहां, और गवर्यार में किया, अज आए जिला चातर पूर, जन सुनवाई के पास कलेक्टर महुदय के यहां, ताप के पास यहां चातर पूर में, चातर पूर में अभी तो जमा किया गया भारम, पावतिया।